जय हिंद स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत वेलकम है आपके अपने YouTube channel Sonu sir classes में। और स्टूडेंट्स, जितने भी bteup के स्टूडेंट्स हैं जिन्हें एनरोलमेंट करना है दो हज़ार तेईस चौबीस में, और bteup की ओर से आ, सभी कॉलेजों को, सभी आ, जो है संस्थाओं को यहाँ पे आ, निर्देशित किया गया है सभी बच्चों को अपना आधार वेरीफाई करना अपने एनरोलमेंट में, और साथ में यहाँ पे फैमिली आईडी का यहाँ पे क्रिएशन बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और इसके बिना हो सकता है कि आप एग्ज़ाम में ही ना अपीयर हो पाएँ या फिर आपका एनरोलमेंट ही सक्सेसफुल ना हो पाए। तो ये सभी के लिए स्टेप अनिवार्य है और सभी को करना है। और बहुत ज़्यादा बच्चों की रिक्वेस्ट आ रही थी इसको लेकर के कि सर एक इस पे वीडियो बताइए जिसमें ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन हो और सारा जो चीज़ें यहाँ पे करने हैं, सारे जो स्टेप्स हैं वो सब आप स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे जो है क्लियर कर दीजिए। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पे मैं आप सभी को जो भी पूरा स्टेप है इसमें आपके आधार वेरीफाई करने का और साथ में फैमिली आईडी क्या है और फैमिली आईडी कैसे बनेगी उसकी पूरी इन्फॉर्मेशन हम आपको देंगे। और वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, वीडियो को एक लाइक और एक शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग टाइम। तो ये bteup का लॉगिन है, स्टूडेंट लॉगिन। यहाँ पे आपको आना है। यहाँ पे आने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे सर्च करना होगा bteup.ac.in, है ना। तो ये आपको यहाँ पे लिख करके सर्च कर लेना है, bteup.ac.in आप लिख करके सर्च करेंगे। उसके बाद आपको लॉगिन यहाँ पे दिख जाएगा। लॉगिन के बाद यहाँ पे स्टूडेंट लॉगिन का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। एक इनरोलमेंट नंबर आपको अपने कॉलेज से मिलेगा ही मिलेगा और विदाउट इनरोलमेंट नंबर के आप यहाँ पे ना ही रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और ना ही लॉगिन कर सकते हैं। तो वो आपको अपने कॉलेज से ले लेना है, ठीक है। इजीली आपको अवेलेबल हो जाएगा अपने कॉलेज पे। तो यहाँ पे आपको देखिए स्टूडेंट लॉगिन में इनरोलमेंट नंबर और पासवर्ड मांगा जा रहा है, ठीक है। आपसे क्या इनरोलमेंट नंबर और आपसे पासवर्ड मांगा जा रहा है। तो यहाँ पर सबसे पहले जो नया बच्चा आएगा ना उसको लॉगिन करने को नहीं मिलेगा, गलत पासवर्ड बताएगा अगर आप डेटा एंट्री करेंगे तो। और आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा इसके लिए। तो यहाँ पर आपको स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन पे चले जाना है। स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन पे जाने के बाद यहाँ पर आपको अपना एनरोलमेंट नंबर फिल करना है और उसके बाद वेरीफाई एनरोलमेंट नंबर पे क्लिक करना है। वेरीफाई एनरोलमेंट नंबर पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर दो ऑप्शन ओपन होकर के मिल जाएंगे। एक तो यहाँ पे देखिए रजिस्टर्ड डेट ऑफ बर्थ पहले से यहाँ मेंशन है और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर भी यहाँ पे मेंशन है। तो यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ अपना पूरा फिल करना होगा वेरीफाई करने के लिए, और यहाँ पर आपको अपने जो स्टूडेंट का मोबाइल नंबर है वो आपको फिल करना होगा वेरीफाई करने के लिए। यहाँ पे दोनों डिटेल्स को आपको फिल करने के बाद गेट स्टूडेंट डिटेल्स पे क्लिक करना है।
जैसे ही आप यहाँ पे गेट स्टूडेंट डिटेल्स पे क्लिक करेंगे, आपको ये ऑप्शन ओपन होकर के मिल जाएगा, जहाँ पे आपको एक पासवर्ड क्रिएट करने के लिए कहा जा रहा है। यहाँ पर वो पासवर्ड क्रिएट करके आपको फिल करना होगा। पासवर्ड आप कुछ भी बना सकते हैं, जैसे आपका राम नाम है तो आप राम 2023 एट द रेट करके पासवर्ड बना सकते हैं। आर कैपिटल रखिए, बाकी ए और एम स्मॉल रखिए, 2023 डालिए और एट द रेट, और उसके बाद आपका पासवर्ड यहाँ पे बन जाएगा। तो यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड फिल करना होगा और यहाँ पे आपको उसी पासवर्ड को कंफर्म करना होगा और देन आपको रजिस्टर पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप यहाँ पे पासवर्ड क्रिएट करेंगे, ये मैसेज आपको लिख करके मिल जाएगा, you have successfully registered, kindly log in with your enrolment number and password. तो फिर आपको यहाँ पर दोबारा से जो लॉगिन पेज है वहाँ पे जा करके और लॉगिन करना होगा अपने इनरोलमेंट नंबर एंड अपने पासवर्ड के हेल्प से। तो हम दोबारा से यहाँ पे स्टूडेंट लॉगिन का ऑप्शन है, इस पे क्लिक करके स्टूडेंट लॉगिन पे आ गए हैं, जहाँ पे हमें यहाँ पे इनरोलमेंट नंबर फिल करना है और जो पासवर्ड हमने अभी क्रिएट किया वो फिल करके लॉगिन बटन पे क्लिक करना है। लॉगिन होने के बाद आपको ये इंटरफेस ओपन होकर के मिल जाएगा, जहाँ पे आपको अपना नाम यहाँ पे शो कर देगा, लॉग आउट बटन मिल जाएगा, सेवाएं आपको मिल जाएंगी और यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा आधार वेरिफिकेशन। तो आपको यहाँ पे आधार वेरिफिकेशन पे जाना है, जिसमें आपको आधार वेरीफाई करने एंड फैमिली आईडी का ऑप्शन दिखेगा। तो चलिए चलते हैं आधार वेरिफिकेशन पे। आधार वेरिफिकेशन पे क्लिक करने के बाद आपको ये पेज ओपन होकर के मिल जाएगा, जहां पे आपको आधार नंबर एंटर करने का ऑप्शन मिलेगा। आपको जो टर्म्स कंडीशन है यहाँ से एक्सेप्ट करने होंगे, क्लिक करके क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक्सेप्ट करना है। एक्सेप्ट करने के बाद आपको यहाँ पर जो है वेरीफाई आधार पे क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पे आप वेरीफाई आधार पे क्लिक करेंगे, आपका आधार वेरीफाई हो जाएगा। बट जो नेक्स्ट स्टेप है यहाँ पे आपको फैमिली आईडी वेरीफाई करने का, वो यहाँ पे नॉट अवेलेबल शो करेगा, जिसकी वजह से यहाँ पर आपको एंटर करने का ऑप्शन दिया ही नहीं जा रहा है फैमिली आईडी का। लेकिन फैमिली आईडी क्रिएशन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अब यहाँ ना देने का रीजन ये भी है कि आपके पास अवेलेबल नहीं होगा फैमिली आईडी। फैमिली आईडी क्या है वो मैं आपको दिखाता हूँ यूपी गवर्नमेंट की साइट पे ले चल के। यूपी गवर्नमेंट की एक पहल है, एक परिवार और एक पहचान, है ना। तो उसके तहत जो है यहाँ पे इनिशिएटिव है फैमिली आईडी बनाने का। तो यहाँ पे अगर आप गूगल पे सर्च करेंगे फैमिली आईडी तो आपको गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश की वेबसाइट एक मिल जाएगी और सबसे पहला यहाँ पे एक जो लिंक मिलेगा वेबसाइट का वो रिडायरेक्ट करेगा आपको पोर्टल पे। तो पोर्टल पे हम रिडायरेक्ट होंगे, जो कि है family I D dot U P dot G O V dot in. इसमें आपके एक यहाँ पे जैसे आधार एक आईडी है, उसी प्रकार एक परिवार एक पहचान इनकी एक परियोजना है, जिसके तहत सभी लोगों का जिनका राशन कार्ड है उनका भी और जिनका राशन कार्ड नहीं है उनका भी यहाँ पे फैमिली आईडी क्रिएट करने का यहाँ पे आदेश है गवर्नमेंट की ओर से, ठीक है। तो ऐसे में इस इनिशिएटिव को बढ़ावा देने के लिए यहाँ पे एक काम किया गया है कि सभी बच्चों के लिए उनके एनरोलमेंट के लिए इस बार अनिवार्य कर दिया गया है कि सबसे पहले वो अपनी फैमिली आईडी क्रिएट करें, जिसमें वो अपनी एक फैमिली की आईडी क्रिएट करें और वो फैमिली आईडी का इंफॉर्मेशन आपको वहाँ दर्ज करना होगा। बहुत सिंपल है, आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा यहाँ पे फैमिली आईडी बनवाने के लिए। सिंपली आप यहाँ रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे। रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको इंस्ट्रक्शंस मिल जाएंगे। ये आपका आधार कार्ड ऑथेंटिकेशन प्रोसेस होगा इसमें, जिसमें आधार के आधार पे सभी सभी जो भी आपके सदस्य हैं यहाँ पे घर के, उनका रजिस्ट्रेशन होगा वन फैमिली वन कार्ड में, जिसमें आपको सभी जितने आपके फैमिली मेंबर हैं उनके आधार कार्ड का यहाँ पे जो है इंफॉर्मेशन अपने पास रखना होगा और then यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना नाम फिल करना होगा, उसके बाद आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिल करना होगा, जो कि आधार से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होना चाहिए, नहीं आधार से जो लिंक मोबाइल नंबर होगा। उसके बाद आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे सेंड ओटीपी पे क्लिक करने के बाद ओटीपी आप वेरीफाई करेंगे। देन आप अपना आधार नंबर अगेन डाल करके और सबसे पहले आप मुखिया का, यानी कि आ, आपके फादर जो भी होंगे, है ना, फादर जो हैं उनका सबसे पहले आधार आप एंट्री करेंगे और उसके बाद वहां पे रजिस्ट्रेशन करेंगे। और आधार रजिस्ट्रेशन के बाद यहाँ पे अपने अनदर जो फैमिली मेंबर हैं उनको आप इसी प्रकार से ऐड करते हुए जाएंगे। मैं यहाँ पे आपको वो चीज लाइव दिखा देता हूँ कैसे होगी। तो यहाँ पर आपको जब आप ओटीपी सेंड कर दोगे तो ओटीपी का कुछ इस तरीके से ऑप्शन आपको दिखेगा। यहाँ पे आपको ओटीपी मिल जाएगा। इसके बाद कैप्चा कोड जो है वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। देन आपको सबमिट बटन पे क्लिक करना है। इतना क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका थैंक यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आ जाएगा। इसके बाद साइन इन टू कंटिन्यू का ऑप्शन मिलेगा, आपको साइन इन करना होगा। साइन इन करने के बाद यहाँ पर नेक्स्ट आपको ऑप्शन दिखाई देगा कुछ इस टाइप से साइन इन के लिए, जिसमें आपको सबसे पहले आधार रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जिससे आपने अभी रजिस्ट्रेशन किया है जस्ट वहां पे फिल करने के बाद आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। सेंड ओटीपी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपनी ओटीपी एंटर करनी है और ये कैप्चर इस बॉक्स में एंटर करने के बाद लॉगिन करना है। इसके बाद जब आप लॉगिन कर लोगे तो यहाँ पर आपको जो आधार नंबर है वो आपको दर्ज करना होगा। सबसे पहले आप अपने जो घर के मुखिया होंगे उनका ही एंटर करना। तो यहाँ पर और जो आधार रजिस्ट्रेशन है ना वो भी आप ट्राई करना कि आपके जो फादर है ना उनका ही आप सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करिए और उनका ही वेरीफाई करिए, उन्हीं के आधार से रजिस्ट्रेशन करिए। तो यहाँ पर आप अपना सबसे पहले आधार नंबर जिस भी फैमिली मेंबर का आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना है, मैंने बताया कि मुखिया का सबसे पहले करना है और मुखिया कौन होंगे आपके घर में, आपके फादर, ठीक है। वो आपको यहाँ पे फिल करने के बाद आगे बढ़े पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो है फैमिली आईडी रजिस्ट्रेशन हेतु आगे बढ़े का ऑप्शन मिले मिलेगा, ठीक है। इस पे आपको क्लिक करना है। आगे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट स्टेप में जो आवेदक का आधार नंबर है, ठीक है, वो आपको फिल करना होगा और यहाँ पे ओटीपी टर्म्स कंडीशन एक्सेप्ट करने के बाद ओटीपी आपको भेजना होगा। ओटीपी आपको यहाँ पर जो प्राप्त होगा वो यहाँ पे फिल करके आपको वेरीफाई करना होगा। ओटीपी वेरीफाई करने के बाद यहाँ पर आ, सारे डिटेल्स जो भी मेंबर होगा उसका यहाँ पे फोटो आ जाएगा, नाम इंग्लिश में हिंदी में आ जाएगा, जेंडर आ जाएगा, जन्म तिथि आ जाएगा, पिता या संरक्षक का नाम यहाँ पे आएगा, वही नाम हिंदी में यहाँ पे आ जाएगा। अगर विवाहित स्थिति है तो यहाँ पर जो भी आ, आ, जो विवाहित यानी कि जो भी उनके पार्टनर हैं, यानी कि जो अगर आप फादर का पहले रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो आपकी मदर का डिटेल यहाँ पे विवाहित में डलेगा और उन्हीं का नाम हिंदी में डलेगा। मोबाइल नंबर जो आधार से लिंक है वो आपको यहाँ फिल करना होगा और व्यवसाय उनका यहाँ पे लिख करके यहाँ पे आगे बढ़े पे क्लिक करना होगा, ठीक है। इसी प्रकार से देखिए यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे रजिस्ट्रेशन होने के बाद उनका सारा डिटेल जो है इस तरीके से यहाँ पे आ जाएगा और जो स्टेप आपका रजिस्ट्रेशन का होगा, ठीक है, जिन जो आवेदक हैं उनका रजिस्ट्रेशन सबसे पहले हो गया। इसके बाद परिवार के अन्य सदस्यों को यहाँ पे जोड़ना होगा, सभी का रजिस्ट्रेशन होगा, फैमिली में जितने भी मेंबर होंगे सभी का इसी सेम प्रोसेस के तहत रजिस्ट्रेशन होने के बाद सारी डिटेल फिल करने के बाद यहाँ पे सभी जो मेंबर होंगे वो मेंबर यहाँ पे जुड़ जाएंगे और मेंबर जुड़ने के बाद आपको यहाँ पर एक फैमिली आईडी अस्थायी संख्या के साथ मिल जाएगा। और यहाँ पे जो फैमिली आईडी एक अस्थायी संख्या के साथ आपको मिलेगी, जो कि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि ये फैमिली आईडी लिखी हुई है और यहाँ पे अस्थायी लिखा हुआ है। जब एक बार आपकी फैमिली आईडी वेरीफाई हो जाएगी, जो भी यहाँ पे रेस्पेक्टिव अधिकारी होगा उसके द्वारा, तो ये वेरीफाई होने के बाद आपको यहीं पर यही नंबर होगा, लेकिन यहाँ पे स्थायी संख्या लिख कर आ जाएगा और इस प्रकार से आपका जो फैमिली आईडी है वो क्रिएट हो जाएगा। ये जो लास्ट पेज है, जब आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा तब आपको यहाँ पर इसको प्रिंट कर लेना है और प्रिंट करके रख लेना है। जब आपकी फैमिली आईडी वेरीफाई हो जाएगी तो वेरीफाई होने के बाद आपको यहाँ पर क्या होगा, ये आपको जो है फैमिली आईडी आपको स्थायी संख्या के साथ मिलेगी और यहाँ पे आ, यहाँ से आप आकर के और फैमिली आईडी को डाउनलोड कर सकते हैं। एज अ जैसे राशन कार्ड की कॉपी आपको मिल जाती है ऑनलाइन, उसी प्रकार से आपको फैमिली आईडी भी मिल जाएगी। तो I hope आप ये सारा प्रोसेस अच्छे से समझ गए होंगे और अब आपको फैमिली आईडी और वेरीफाई आधार या आधार ऑथेंटिकेशन से कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, उसकी पूरी इंफॉर्मेशन हम आपके साथ शेयर कर देंगे। आज के इस वीडियो में बस इतना ही रखेंगे, मिलेंगे किसी अन्य वीडियो लाइव सेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें।